हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में देखने वाले तीन ड्रीम इलेवन की winning teams MAL versus WLP की। जी हाँ दोस्तों, इसकी तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स देखने वाले, जिस पर आप, जिसको मैंने हाईलाइट करके दिखा दिया उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई है तो क्रिएटर टीम पर क्लिक कीजिएगा, लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखाता जाऊँगा किस किस को लेना किसको नहीं लेना, आखिर में कैप्टन और वाइस कैप्टन आप किसे बना सकते हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आपने मेरे चैनल को अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुंचते रहे। साथ ही साथ अब चलते हैं my team पर क्लिक कर लेते हैं और पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे टीम बनाना काफ़ी मुश्किल है, किसी एक या दो प्लेयर बड़े प्लेयर्स को हमें यहाँ पे ड्रॉप करना पड़ रहा है, जिसकी वजह से मतलब क्रेडिट की दिक्कत की वजह से ये हमें करना पड़ रहा है। तो कीपिंग के सेक्शन पे आ चुके हैं, तो हमारे पास कीपिंग में देख सकते हैं कुल मिला के एक दो तीन चार ऐसे कीपर है जिसको अगर आप लेना चाहें तो ले सकते हैं, लेकिन सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस दो ही कीपर का रहा है, एस ए नईम नसीम और एस अली। अभी फ़िलहाल मैं ए, देख सकते हैं ए नसीम के साथ ही जाऊंगा। बैटिंग की बात करें तो बैटिंग में भी मेरे पास एन शहजाद को मैंने इस टीम में शामिल किया है, इसके बाद ए सिंह को इस टीम में रखूंगा मैं और डी पटेल को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूं। तो क्रेडिट की दिक्कत की वजह से काफ़ी प्रॉब्लम्स यहाँ पे आ सकती है। उसके बाद अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो ऑलराउंडर्स में देख सकते हैं एस मासीम को मैं इस टीम में शामिल करूंगा, उसके बाद ए अडानी को इस टीम में शामिल करूंगा, जेड ए झाइब को भी इस टीम में रखूंगा और आर भारद्वाज को इस टीम में ले रहा हूँ। तो इस तरह से चार ऑलराउंडर ले रहा हूँ, जिसकी वजह से आपको ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट मिल सकते हैं। आप बैटिंग और बॉलिंग दोनों में ये पॉइंट देते हैं, तो इसीलिए डबल पॉइंट हमें मिलने वाले, तो इसीलिए यहाँ पे चार ऑलराउंडर्स के साथ मैं इस टीम में जा रहा हूँ। गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने एम असीम सरवर को ले लिया है, उसके बाद एम पटेल को ले रहा हूँ और ए महमूद को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो इस तरह से तीन गेंदबाज जो लिए वो काफ़ी बढ़िया गेंदबाज लिए हमने, और जो आपको काफ़ी अच्छी गेंदबाजी करके पॉइंट दे सकते हैं विकेटें लेकर। अगर बात करते हैं कंटिन्यू पर क्लिक करके और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं, तो मैंने इस टीम का कैप्टन जैसे कि आप देख पा रहे हैं ए अडानी को कैप्टन बना रहा हूँ और वाइस कैप्टन एन शहजाद को बना रहा हूँ। ऑफकोर्स इनके स्टैट्स भी मैं आपको ज़रूर बताऊँगा, लेकिन इससे पहले टीम प्रीव्यू ज़रूर कर लेते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कीपिंग की, तो फिर से देख सकते हैं यहाँ पे ए नसीम के साथ जा रहा हूँ एज अ विकेट कीपर, मैं किसी और के साथ अभी फ़िलहाल तो नहीं जा रहा हूँ। लेकिन अगर बात करें बैटिंग की तो देख सकते हैं ए सिंह, एन शहजाद, उसके बाद डी पटेल, इस तरह से तीन अच्छे खासे बल्लेबाजों को मैंने ले लिया है। अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो चार ऑलराउंडर है मेरे पास, ए जाहिब, एम मासिम, उसके बाद आर भारद्वाज और ए अंदानी। तो इस तरह से चार ऑलराउंडर के बाद मेरे पास तीन गेंदबाज भी काफ़ी बढ़िया बढ़िया है। ए महमूद है, एम असीम सरवर है, उसके बाद एम पटेल है। तो इस तरह से चार ऑलराउंडर्स के बाद तीन गेंदबाज भी मेरे पास अच्छे खासे हैं। तो कुल मिला के काफ़ी ज़बरदस्त टीम बनने वाली है। ऑफकोर्स इसे आप ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ पहले एक ग्रैंड लीग लगा दीजिएगा, उसके बाद चाहे जितने आप स्मॉल लीग लगाइएगा, क्योंकि आपको आज ये मेरी जो तीन टीम है जो इतनी ज़बरदस्त बनी है दोस्तों कि आपको एक टीम कम से कम ग्रैंड लीग जिता सकते हैं या फिर तीनों टीमें अच्छी खासी अर्निंग करा के दे सकती है। तो अगर फिर ग्रैंड लीग लगाने के बाद आपको एक खाद स्मॉल लीग लगानी है आपको या फिर ज़्यादा भी लगानी है तो लगा सकते हैं। अब बात करते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन की। तो सबसे पहले जैसे कि मैंने आपको बता दिया है कि मैंने कप्तान बना है ए अडानी को, जी हाँ दोस्तों, और वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ एन शहजाद को। आप कहेंगे एन शहजाद को भी आ, मतलब कप्तान आप बना सकते हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल अडानी को बना रहा हूँ। अगर इनके परफॉर्मेंस की बात करें तो अभी तक इस सीरीज़ में इनका परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया रहा है दोस्तों, और काफ़ी बढ़िया खेल रहे हैं। बल्ले के साथ तो इन्होंने काफ़ी ज़बरदस्त एक सौ चौरासी रन अभी तक, 184 रन बना है अभी तक, और साथ ही साथ गेंद के साथ भी कमाल किया है, सात विकेटें अभी तक लिए। तो कुल मिला के इनका पूरा सीरीज़ काफ़ी बढ़िया जा रहा है, तो इसीलिए इनको कप्तान बना रहा हूँ। और अगर जब मैं आपको वाइस कप्तान के स्टैट्स दिखाऊंगा तो आप और भी चौंक जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, वाइस कैप्टन एन शहजाद को बना रहा हूँ जैसे कि आप देख ही पा रहे हैं। और इनके स्टैट्स को बात करें तो हाँ, विकेटें ज़रूर इनको चार ही मिली है, लेकिन बल्ले से भी इनका काफ़ी ज़्यादा कमाल है। दो सौ चौवन रन बनाने में अभी तक ये कामयाब रहे, तो इसीलिए इनको मैंने वाइस कैप्टन बनाया। आप चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं, एन शहजाद को कैप्टन और अडानी को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं। तो फिर से कहूँगा दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले तो बात करूंगा अडानी की, 184 रन बना चुके हैं और साथ ही साथ विकेटें भी सात ले चुके हैं। अगर बात करें तो एन शहजाद की, तो इन्होंने भी अभी तक दो सौ चौवन रन बनाए हैं और चार विकेटें हासिल किए, तो इसीलिए इस तरह से मैंने किया है। तो अभी टीम हमारी हो चुकी है, इस टीम को क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ किस तरह से बनी है। तो यहाँ पे मैंने चेंजेस करने के बावजूद भी काफ़ी बढ़िया टीम बनने वाली है दोस्तों। यहाँ पे मैंने एस अली को कीपिंग में ले लिया है, शुरुआत में ही चेंज कर लिया है। इसके अलावा बैटिंग पर चलते तो बैटिंग में मैंने एन शहजाद को लिया है, एम सिंह को लिया है और यहाँ पे ए सिंह को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो कुल मिला के ये तीनों भी काफ़ी अच्छे बैट्समैन हैं, ज़रूर आपको काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं। ऑलराउंडर पर चलते तो फिर से चार ऑलराउंडर है, ए अडानी को ले रहा हूँ, एस मासिम को ले रहा हूँ, डी पटेल को ले रहा हूँ और ए जाहिब को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो इस तरह से चार अच्छे खासे ऑलराउंडर लिए जिन्होंने अभी तक काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस किया है और काफ़ी अच्छी बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सकते हैं। तो गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पे एम असीम सरवर के साथ जा रहा हूँ, ए महमूद के साथ जा रहा हूँ और ए वारगिस को पिछले टीम में नहीं ले पाया था तो इनको भी मैं इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो कुल मिला के हमने यहाँ पे तीन चार चेंजेस किए, जिसके बावजूद भी ये टीम काफ़ी बेहतर बनी है। आप कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने एस मासिम को इस टीम का कैप्टन बनाया है और एम असीम सरवर को वाइस कैप्टन बनाया है। फिर से इनके स्टार्स देखने से पहले टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कीपिंग में ऑफकोर्स मैंने शुरुआत में ही चेंज कर लिया है। आ, सबसे पहले एस अली को लिया है। अगर बात करें बैटिंग को तो ए सिंह, एम सिंह और एन शहजाद, इस तरह से तीन अच्छे खासे बल्लेबाजों को ले लिया है। यहाँ पे भी चेंजेस किए मैंने। अगर बात करें ऑलराउंडर्स में भी मैंने चेंज कर लिए, चार ऑलराउंडर फिर से मेरे पास है, ए अडानी, ए झाइब, एस मासिम और डी पटेल को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो इस तरह से चार अच्छे खासे ऑलराउंडर है जो बैटिंग और बॉलिंग दोनों में आपको अच्छे खासे पॉइंट लेके दे सकते हैं। तो अगर बात करें गेंदबाजी की तो गेंदबाजी में भी मैंने काफ़ी बढ़िया चूज़ किए हैं गेंदबाज। जैसे कि आप देख पा रहे हैं ए महमूद को चूज़ कर रहा हूँ, एम असीम सरवर को चूज़ कर रहा हूँ और ए वारगिस को पिछले टीम में नहीं ले पाया था, उनको भी यहाँ पे मैं चूज़ कर रहा हूँ। तो अब फिर से बात करें कप्तान और वाइस कैप्टन की, तो सबसे पहले मैंने आप देख सकते हैं इस टीम का कैप्टन एम मास, असीम मासिम को बनाया तो और वाइस कैप्टन एम असीम सरवर को बनाया। तो स्टैट्स देख लेते हैं। तो एस मासिम की बात करें तो अभी तक इन्होंने हाँ बल्ले से थोड़ा परफॉर्मेंस कम रहा है और इनको ज़्यादा चांसेस कम मिले हैं बैटिंग में, तिहत्तर ही रन बना पाए यानी 73 ही रन बना पाए, लेकिन गेंदबाजी के साथ इन्होंने काफ़ी कमाल का परफॉर्मेंस किया है। जी हाँ दोस्तों, चौदह विकेट अभी तक इस पूरे सीरीज़ में इन्होंने लिए हैं जो कि काफ़ी कमाल के साबित हुए दोस्तों। तो इसीलिए इनको कप्तान बनाया। वही वाइस कैप्टन की बात करें तो एम असीम सरवर को बनाया। इन्होंने भी अगर बात करें तो अभी तक बल्ले से तिरसठ रन बनाए, हाँ थोड़े कम ज़रूर है लेकिन इनको भी ज़्यादा चांस नहीं मिलते बल्लेबाजी का, लेकिन विकटें इन्होंने भी दस निकाली है। जी हाँ दोस्तों, दस विकटें निकाली है जो कि काफ़ी कमाल की साबित होएगी पूरे सीरीज़ में अभी तक काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस रहा है इनका भी गेंद के साथ। तो इसीलिए इन दोनों को मैंने कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया। आप चाहे तो किसी और को बना सकते हैं लेकिन मुझे लगता नहीं इसकी ज़रूरत पड़ने वाली। तो कुल मिला के काफ़ी बढ़िया कैप्टन और वाइस कैप्टन हमने सिलेक्ट कर लिए, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग भी जीत सकते हैं। तो इस टीम को भी मैं फिर से कहूँगा ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकता है, लेकिन कम से कम एक ग्रैंड लीग लगाने के बाद इस टीम को स्मॉल लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। स्मॉल लीग के लिए अगर यूज़ नहीं भी करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर यूज़ करना है। इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और आखिर में तीसरी और आखिरी टीम हमें देख लेनी है किस तरह से बनाई है। अगर बात करें तो यहाँ पे मैंने फिर से ए नसीम को इस टीम में शामिल कर लिया है। अगर आप चाहे तो एस मलिक को भी ले सकते हैं, आप चाहे तो यहाँ पे और एक ऑप्शन है एस पटेल को भी ले सकते हैं, लेकिन इनका परफॉर्मेंस इतना अच्छा नहीं रहा है दोस्तों।
दस पंद्रह ऐसे ही पॉइंट दिए इन्होंने अभी तक। तो आप चाहे तो ज़रूर चेंज कर सकते हैं, लेकिन मुझे अभी नहीं करूंगा मैं। बैटिंग की बात करें तो एम एन शहजाद को ले रहा हूँ, जेड शाह को ले रहा हूँ इस बार, और इस बार मैंने ए सिंह को भी रहने दिया है। तो इस तरह से तीन अच्छे खासे बल्लेबाजों के साथ जा रहा हूँ, लेकिन ऑलराउंडर्स में मैंने इस बार तीन ही ऑलराउंडर्स को चूज़ किया है, जैसे कि आप देख ही पा रहे हैं। मैं ए अडानी, एम एस मासिम और ए जाहिब, इस तरह से तीन ही ऑलराउंडर्स के साथ जा रहा हूँ, क्योंकि मुझे गेंदबाजी में यहाँ पे चार ऑप्शन चाहिए थे। एम पटेल को ले रहा हूँ, एम असीम सरवर को ले रहा हूँ, एम महमूद को ले रहा हूँ। ए महमूद के बाद अगर बात करें तो ए वारगिस को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। चारों ऐसे प्ली गेंदबाजों को मैंने लिया है जो कि अच्छे खासे विकेटें अभी तक निकाल रहे हैं और आपको अच्छे खासे पॉइंट निकाल के और भी विकेटें निकाल के दे सकते हैं। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरी तीनों टीमों की क्रेडिट खत्म हो चुके हैं, यानी हमने काफ़ी खतरनाक टीमें बनाई है। हाँ, फिर से कहूँगा कैप्टन और वाइस कैप्टन को एम असीम सरवर को कप्तान बना रहा हूँ और एन शहजाद को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। अगर आप चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं। टीम प्रीव्यू कर लेते हैं फिर से एक बार, और स्टैट्स भी मैं आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन के फिर से दिखाई दूंगा। सबसे पहले बात करते हैं कीपिंग में मैंने ए, ए नसीम को इस बार फिर से शामिल कर लिया, अगर आप किसी और को लेना चाहें तो ले सकते हैं। बैटिंग में मैंने ए सिंह को लिया है, एन शहजाद को लिया है, जेड शाह को लिया है। अगर बात करें ऑलराउंडर में तो इस बार तीन ही ऑलराउंडर को लूँगा, ए अडानी, ए जाहिब और एम मासिम। इसके अलावा मैं किसी और ऑलराउंडर को इस टीम में शामिल नहीं करूंगा। अगर बात करें गेंदबाजी में तो मैंने तीन ऑलराउंडर लिए थे, जिसकी वजह से मेरे पास ऑप्शन बन गया है चार गेंदबाज लेने के। जी हाँ दोस्तों, चार गेंदबाज मैं ले सकता हूँ और मैंने वैसा ही किया है। एम पटेल को भी लिया है, ए महमूद को भी लिया है, एम असीम को भी लिया है और ए वारगिस को भी लिया है। तो इस तरह से चार अच्छे खासे गेंदबाजों को मैंने इस टीम में चूज़ किया है, जिससे ये ज़्यादा से ज़्यादा विकेटें लेंगे तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट दे सकते हैं। तो यहाँ पे कैप्टन और वाइस कैप्टन की अगर फिर से बात करें तो इनके स्टैट्स भी मैं आपको फिर से बताऊंगा, लेकिन पहले बता दूं कि मैंने एम असीम सरवर को कप्तान बनाया और वाइस कैप्टन मैंने बनाया है एन शहजाद को। जी हाँ दोस्तों, आप चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं, एन शहजाद को कैप्टन और एम असीम सरवर को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं, या फिर आप किसी और टीम में अगर ज़्यादा और टीमें लगाते हैं तो वहाँ पे आप एन शहजाद को कप्तान ज़रूर बनाइएगा, लेकिन मैं फ़िलहाल ऐसे ही रखूँगा। तो सबसे पहले बात करते हैं कप्तान एम असीम सरवर की। तो आपको ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, इन्होंने बैटिंग में सिर्फ 63 यानी तिरसठ ही रन बनाए हैं, लेकिन विकेटें इन्होंने अभी तक इस सीरीज़ में 10 निकाली है। जी हाँ दोस्तों, तिरसठ रन और 10 विकेटें, यानी कुल मिला के एक अच्छा खासा ऑलराउंडर परफॉर्मेंस रहा है। तो ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं, इनको कप्तान बना सकते हैं। एन शहजाद का ज़्यादा ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रहा है, हाँ मुझे लग, पता है। इन्होंने अभी तक अपने आ, मतलब पूरे आ, स, सीरीज़ में दो सौ चौवन रन बनाए और विकेटें उनको सिर्फ चार मिली है। दो सौ चौवन रन काफ़ी ज़्यादा होते हैं, मुझे पता है, लेकिन मुझे लगता है कि इन पर काफ़ी ज़्यादा लोगों का ध्यान गया है, क्योंकि इनका परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा रहा है, तो इन पर ज़्यादा लोगों का ध्यान गया है तो इनको कप्तान बनाया है। लेकिन अगर ये फेल हो जाते तो वो सब फेल हो जाएंगे। लेकिन अगर हम कप्तान ए असीम एम असीम को बना रहे तो हमें ज़्यादा नुकसान नहीं होगा। अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो उल्टा हमें काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। इससे हम ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। तो इसीलिए मैंने थोड़ा हटके सोचा है। अगर आप चाहे तो ज़रूर फिर से उल्टा कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता नहीं कि आपको ऐसा करना चाहिए। या फिर आप और भी अगर एक टीम बनाते हैं तो वहाँ पे एन शहजाद को कप्तान ज़रूर बनाइएगा। फिर से कहूँगा, इस टीम को भी आप ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करेंगे तो भी चलेगा, लेकिन पहली ग्रैंड लीग को लिए यूज़ ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि ग्रैंड लीग आपको जिता सकती है ये तीनों टीमें, या फिर अच्छी खासी अर्निंग तो ज़रूर करा सकती है। तो इसीलिए ग्रैंड लीग के लिए प्रेफर करूँगा। तो इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, इन तीनों टीमों में अगर आपको लगता है कुछ चेंजेस करने चाहिए या फिर आपको लगता है कि कैप्टन और वाइस कैप्टन सही नहीं है तो आप चेंज कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा, एक दो चेंजेस करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। साथ ही साथ कैप्टन और वाइस कैप्टन की भी मुझे लगता नहीं कि ज़रूरत है चेंज करने की, लेकिन आप करना चाहे तो ज़रूर कर सकते हैं। तो I hope ये तीनों टीमें और मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, नए हैं तो भी सब्सक्राइब कर लीजिए, और या फिर अभी तक किया नहीं तो ज़रूर कर लीजिए। साथ ही साथ अपने टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पे जाके उसे ज्वाइन कर लीजिए, या ताकि कुछ भी चेंजेस रहते तो उसके बारे में मैं आपको बता सकूँ किसे ड्रॉप किया गया है और उसकी जगह पे आप किसको ले सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, गुड बाय।